दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Visit में। दोस्तों आज मैं मिस्टेक्स बताने वाला हूँ, छः मिस्टेक ऐसी बताऊंगा आपको जिससे घर की स्ट्रेंथ पे काफ़ी फ़र्क पड़ता है, मतलब वीक हो जाता है आपका घर कितना, 20 से 30% अगर ये छः मिस्टेक आपके घर में हो रही हैं, हुई हैं, तो आपके घर के पे काफ़ी इफेक्ट पड़ेगा स्ट्रेंथ का। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली मिस्टेक जो मैं बात करने वाला हूँ वो बेसिक मिस्टेक है, वो है कवर ब्लॉक। आप यहाँ देख रहे हो छत पे स्टील कंक्रीटिंग हो रही है, लेकिन यहाँ कवर ब्लॉक की जगह क्या किया गया है, ब्रिक यूज़ की गई है। और उस ब्रिक से होगा क्या, नीचे जगह तो मिल रही है, कई जगह ज़्यादा मिल रही है, ऊपर मतलब जाली जुड़ गई है, मतलब जाली क्या जो स्टील बार है ऊपर और नीचे की मैश वो जुड़ गई है। और कई जगह क्या होगा, जब इसमें इस जगह कंक्रीट हो जाएगा और नीचे से वो ईंट दिखेगी, ठीक है, एक जहाँ तो ईंट निकाल दी जाएगी तो ठीक है, फिर वहाँ होल जैसा बन जाएगा। दूसरा, अगर ईंट वहाँ रहने दी वो पानी अब्जॉर्ब करेगी फ्यूचर में और नीचे आपकी डैम्पनेस दिखेगी। ये बहुत बड़ी मिस्टेक है जो हर घर में की जाती है। कवर ब्लॉक अच्छे से प्रोवाइड करना है। यहाँ भी देख रहे हो सिर्फ ईंटें प्रोवाइड की हैं। अगर कवर ब्लॉक आप लोगों को नहीं पता है, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, कवर ब्लॉक पर पूरी मैंने वीडियो बनाई हुई है। अभी अगली मिस्टेक जो सामने आपको दिख रही है वो क्या है, वो है जो स्टील है, जो कॉलम है, उसका स्टील बराबर कटा हुआ है। ये एक्सटेंशन होना है इस घर का, डुप्लेक्स है, लेकिन यहाँ क्या किया गया है, स्टील बार एक ही लेवल पे काट दिया। ये बहुत बड़ी मिस्टेक है। आपका स्टील हमेशा कितना रहना चाहिए, स्टैगर्ड, एक ऊंचा नीचा रहना चाहिए। और कभी भी लैप आपका जहाँ स्लैब ख़त्म होती है वहाँ से 1 मीटर या 3 फुट बोल लो, उधर नहीं आना चाहिए, मतलब 1 मीटर से ऊपर ही आपका लैब आना चाहिए। काफ़ी बड़ी मिस्टेक थी जो हर मोस्टली हर घर में देखता हूँ, मोस्टली मैं वीडियो इसी पे डालता हूँ कि लैप आपको ऊपर नीचे होना चाहिए। एक सरिया अगर 1 मीटर का है, दूसरा 2 मीटर ऊंचा होना चाहिए, ये हमेशा ध्यान रखना है आपको। और अगर लैब की बात करूँ मैं, जहाँ फिनिश हो जाएगा, कंक्रीट पड़ जाएगा, उधर से 1.5 मीटर पे ही आपको लैब करना है। कभी भी 1 मीटर पे आपका लैब मतलब स्लैब से जुड़ के लैब नहीं आना चाहिए। और यहाँ वही होगा, एक तो जॉइंट साथ में आएगा स्टैगर्ड और 1 मीटर पे आ जाएगा। अगली मिस्टेक जो की गई है, सामने आप देखो लैब दिया हुआ है, कितना है, कम से कम कोई आधा फीट या बोल लो 150 या 200 एम एम लैब दिया हुआ है। कभी भी ये मिस्टेक नहीं करनी है हर घर में। ये कॉलम वाली जो मैंने बताई, दूसरी जहाँ ये लैब का, ये हर जगह गलत किया हुआ होता है। लैब कोई प्रॉपर वे से देता ही नहीं, आपको हमेशा 50 डी लैब देना ही देना है। 50 डी क्या हो गया, अगर 10 एम एम का बार यूज़ कर रहे हैं, 50 इंटू टेन, पाँच सौ एम एम आपका मिनिमम लैब होना चाहिए किसमें, 10 एम एम बार में। अगर 12 एम एम का है फिर 50 इंटू ट्वेल्व करना है, अगर 16 एम एम का है 50 इंटू सिक्सटीन करना है, अगर 20 एम एम का है 50 इंटू ट्वेंटी करना है, या 1000 एम एम आपका लैब होना ही होना चाहिए। और ये काफ़ी बड़ी मिस्टेक होती है। इससे होता क्या है, देखो जब लोड पड़ेगा ऊपर से, कंप्रेशन में अलग इफेक्ट पड़ेगा, टेंशन में अलग, और जैसे ही लोड पड़ेगा वहीं से आपका सरिया छूट जाएगा और कोलैप्स होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं। किसके, स्लैब के, बीम के, जहाँ भी आपने प्रॉपर वे से लैब प्रोवाइड नहीं किया। ये काफ़ी बड़ी मिस्टेक थी। अगली मिस्टेक की मैं बात करूँ, जो हमारी तीसरी मिस्टेक है, वो हुई है काफ़ी बड़ी मिस्टेक इसको बोल सकते हैं। इधर से एक तो पानी लीकेज भी हो सकता है, दूसरा इधर जॉइन नहीं अच्छा बनेगा। यहाँ क्या किया गया है, यहाँ पुरानी छत को नई छत दोनों जोड़ी जा रही हैं। एक तो यहाँ डोवल्स नहीं थे, दूसरा डोवल्स नहीं थे तो क्या है, आपने सरिया बेल्ड नहीं कर सकते, लैप नहीं कर सकते। सिंपल क्या किया गया है, जो स्टील बार आ रहा है उसको सिंपल दूसरे छत पे रेस्ट करवा दिया है। कितना कवर, करीब 100 से 200 एम एम, कई जगह 100 सौ एम एम है, कई जगह 200 एम एम है, कई, तो इतनी सी रेस्ट से कुछ नहीं होने वाला है। अगर अगर दीवार बाई चांस अगर लोड पड़ा, अगर कुछ पड़ा, तो यहाँ से कोलैप्स होने के चांसेस काफ़ी हो जाते हैं। और यहाँ से पानी लीकेज के चांसेस तो हैं ही हैं। एक तो प्रॉपर जॉइंट नहीं बनेगा ना, यहाँ कोई निटो बॉन्ड यूज़ किया जा रहा है ना कुछ, बस सिंपल यहाँ कंक्रीट डाल दिया जाएगा। और आप देख सकते हो कि क्या हालत है। इधर प्रॉपर से निटो बॉन्ड यूज़ करना है और प्रॉपर से आपको बेल्ट यहाँ लैप अच्छे से होना चाहिए। अगली जो मिस्टेक है वो लैपी स्पेसिंग की है। आप स्पेसिंग देख रहे हो, कम से कम डेढ़ डेढ़ फीट बीम में स्पेसिंग दी है। ऐसा कहीं पॉसिबल नहीं है कि आपको डेढ़ फीट स्पेसिंग देनी होगी, क्योंकि स्पेसिंग आपकी ज़्यादा से ज़्यादा 200 एम एम, 250 एम एम होगी, उससे ज़्यादा स्पेसिंग कहीं नहीं आती है बाहर की। बाकी तो डिज़ाइन पे होता है, लेकिन यहाँ तो दो दो फीट तक स्पेसिंग दी है बीम में। एक तो ये स्लैब बीम है, लेकिन फिर भी कितनी डेढ़ डेढ़ फीट दी है। ये काफ़ी बड़ी मिस्टेक है। इस बीम में आप बात करें तो हाँ दो दो सौ दो सौ एम एम दी हुई है। और इसमें प्रॉपर वे से आपको स्पेसिंग हमेशा प्रॉपर प्रोवाइड करनी है, जितनी अगर डेढ़ सौ एम एम है तो डेढ़ सौ या दो सौ है तो दो सौ एम एम। ये भी काफ़ी बड़ी मिस्टेक होती है। अगली बात करें हम तो कॉलम किया है, किया क्या गया है, जैसे मैं बताता था कि आपको दीवारों के साथ कॉलम बनाने या फ्रेम स्ट्रक्चर पहले कॉलम करके स्लैब करके फिर ब्रिक वर्क करना है। यहाँ क्या किया है, साथ साथ में ब्रिक वर्क और कॉलम हो रहा है, लेकिन इसमें गलती क्या होती है, इसमें गलती हुई है जो सीधा कॉलम है वो वर्टिकल कॉलम नहीं है, इसका मतलब टेढ़ा मेढ़ा कॉलम हो रहा है। इस कॉलम का कोई फंक्शन ही नहीं रहेगा। फ्यूचर में जब लोड आएगा तो वो कोलैप्स होने के चांसेस काफ़ी हो जाते हैं। अगर यहाँ देखो, मतलब कभी भी अगर आपको ब्रिक वर्क के साथ कॉलम करना है तो उसकी मतलब वर्टिकलिटी मतलब सीधा होना चाहिए और कभी भी उसमें हनी कॉम या वॉइड्स नहीं रहने चाहिए। ये पहली शर्त होती है अगर आपको ब्रिक वर्क के साथ कॉलम करना है। यहाँ मिस्टेक यही हो रही है, क्या हो रहा है, एक तो वर्टिकल नहीं है, पूरा सीधा कॉलम नहीं है और कई जगह तो हनी कॉम वगैरह भी है। काफ़ी बड़ी मिस्टेक होती है। यहाँ तो पहले कॉलम बना लो, स्लैब कर लो, फिर ब्रिक वर्क करो, वो बेटर प्रोसेस है, बेस्ट प्रोसेस है। अगर ऐसे करना है तो आपको प्रॉपर वे से जॉइंट देना पड़ेगा, प्रॉपर वे से उसका सॉल्व करना पड़ेगा, फिर ये जाके सही होगा। अगली मिस्टेक की बात करें, जो छठी मिस्टेक है हमारी, वो काफ़ी बड़ी मिस्टेक है जो स्लैब की स्ट्रेंथ को डिक्रीज़ कर सकती है बहुत ज़्यादा, बीस परसेंट। क्योंकि देखो इस शटरिंग, कच्ची शटरिंग हम जिसे बोलते हैं, फट्टे और प्लेटों की दोनों की शटरिंग की हुई है, इसमें आप वॉइड्स देख रहे हो कितने ज़्यादा वॉइड्स हैं। इससे क्या होगा, जो आप जितना भी महंगा सीमेंट लगा लो उसमें, लेकिन अगर स्लरी लीक हुई तो उस सीमेंट कंक्रीट का कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि सीमेंट जो होगा पानी के साथ मिक्स होकर नीचे निकल आएगा।
और ऊपर बचेगा क्या, सिर्फ मतलब एग्रीगेट, सैंड और पानी, मतलब बाकी जो सीमेंट मेन है प्रोपोर्शन है। देखो काफ़ी जगह इतने बड़े बड़े जॉइंट हैं कि उसमें से सब मटेरियल नीचे गिराए गए। काफ़ी बड़ी मिस्टेक होती है, इससे काफ़ी इफेक्ट पड़ता है स्ट्रेंथ पे। अगर बाय फ्यूचर में एक्सटेंशन करना है और नीचे एक तो ये क्या है, इधर लटक बीम नहीं दी है, टी बीम नहीं दी है, सिर्फ क्या स्लैब बीम है, और उससे भी काफ़ी इफेक्ट पड़ेगा अगर ऊपर में कंस्ट्रक्शन की तो ये स्लैब वीक हो सकती है काफ़ी ज़्यादा। तो हमेशा आपको जब भी शटरिंग प्रोवाइड करनी है, यहाँ तो प्रॉपर प्लेट की शटरिंग करो। अगर आपको फट्टे की शटरिंग करनी है तो उसमें आप पॉलीथीन शीट डाल दो, जो पहले मैंने वीडियो डाली थी, लेकिन उसको भी प्रॉपर वे से यूज़ करना, नहीं तो वो चिपक गई तो वहाँ भी दिक्कत आ सकती है, प्लास्टर करने में वो निकलती नहीं है। आपको हमेशा प्रॉपर वे से यूज़ करना है, कभी भी आपकी शटरिंग में थोड़ी भी वॉइड्स नहीं होना चाहिए, नीचे लाइट आनी ही नहीं चाहिए, ऐसी शटरिंग हमेशा आपको करनी है। और यहाँ तो मतलब तीस तीस चालीस चालीस एम एम गैप है, तो ये का, काफ़ी ख़राब शटरिंग थी। ये छः मिस्टेक्स जो आपको मैंने बताई, ये काफ़ी बड़ी मिस्टेक्स थी। ऐसे तो मतलब इनको नॉर्मल लिया जाता है, हर जगह मैंने देखा एक गलती की जाती है, लेकिन इससे काफ़ी इफेक्ट पड़ता है इसकी स्ट्रेंथ पे, इसकी ड्यूरेबिलिटी पे, और ये मिस्टेक आपको कभी नहीं करनी है। और यहाँ एक और मिस्टेक मेरे को देखने को मिली, जो यहाँ प्रॉप्स प्रोवाइड की थी शटरिंग के लिए, प्रॉप्स वो काफ़ी दूर दूर थी। आपको शटरिंग की प्रॉप्स प्रॉपर वे से प्रोवाइड करनी है और बिल्कुल सीधी होनी चाहिए, कभी भी इंक्लाइंड आपको कभी नहीं करनी। अगर हम यहाँ बात करें, गैप तो है ही है, बाकी आप जो बल्लीस देख सकते हो, यहाँ हम बोलते हैं ग्रिडर तो डाले हैं, लेकिन फिर भी ग्रिडर कितना लोड उठाएगा अगर आपने प्रॉपर वे से बल्ली प्रोवाइड नहीं की है। दोस्तों ये थी जो छः मिस्टेक जो काफ़ी इफेक्ट डाल सकती हैं आपके घर पे। अगर आपको इसके रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन रहता है आप कमेंट करना, मैं उसका रिप्लाई करूँगा। और आपको कभी भी ये मिस्टेक नहीं करनी है। और इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि काफ़ी वीडियोस आएंगी हाउस के रिलेटेड, जॉब के रिलेटेड, इंटरव्यू के रिलेटेड, काफ़ी चीज़ें आपको इस चैनल से मिलने वाली है। Thank you guys, please subscribe.